आज फैसला देखिए, चूँकि जो शैलेंद्र कुमार व्यास जी का मामला था जिसमें 17 अक्टूबर को माननीय जिला कोर्ट ने हमारे पक्ष में फैसला देते हुए जिलाधिकारी को रिसीवर नियुक्त किया था 17 जनवरी को, और उसके बाद 31 जनवरी के फैसले में उन्होंने पूजा पाठ जो पूर्व में है उन्नीस सौ तिरानवे तक जो है पूजा पाठ जो है धार्मिक क्रियाएँ व्यास जी परिवार व्यास परिवार द्वारा जो किया जाता था, सारी क्रियाएँ धार्मिक क्रियाएँ, उसको पुनः बहाल करने का आदेश जो है माननीय जिला कोर्ट ने दिया था 31 जनवरी 2024 के फैसले में। इसके खिलाफ जो है वो अपील में चले गए थे, हाई कोर्ट गए थे, जहां हाई कोर्ट ने भी सुनवाई किया जो पिछले दिन, और सुनवाई करने के बाद फैसले को सुरक्षित रखा था। और आज हाई कोर्ट ने भी, माननीय हाई कोर्ट ने भी ये माना कि वहाँ पूजा होती थी, धार्मिक क्रियाएं होती थी, और उन्नीस सौ तिरानवे में बिना किसी दस्तावेजी, किसी प्रमाण, किसी आदेश के, लिखित आदेश के जो है उन्होंने जो है सोच पूजा पाठ और धार्मिक क्रियाओं को बंद कर दिया था, जिसको हाई कोर्ट ने भी माना है कि वहाँ पूजा जो है और धार्मिक क्रियाएं, कथा वगैरह तमाम राग भोग हुआ करता था। इसलिए जो जिला कोर्ट का फैसला रहा है उसको बहाल करते हुए, उसको पुनः जो है उसको न्यायोचित मानते हुए उस पर जो मुहर माननीय हाई कोर्ट ने लगा दिया है। और हमारी जो धार्मिक क्रियाएं जो इकतीस अक्टूबर इकतीस जनवरी के आदेश में जो है ये जिला कोर्ट के आदेश से शुरू हो गया था, वहाँ पूजा पाठ वगैरह उस तहखाने में शुरू हो गया है, उसको जो है मानते हुए, उसको जो बरकरार रखते हुए माननीय उच्च न्यायालय ने हमारे पक्ष में फैसला दिया है, जिससे ये न्याय जो है वास्तव में जो वहाँ जो पूजा पाठ वगैरह होती थी वह पुनः जो है वो लगातार चलेगी, इस पे कहीं कोई रोक नहीं है। और अंजुमन जामिया के उस दावे को, उस आपत्ति को माननीय हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है।
और क्या हुआ इसके बारे में?
अब इसके बारे में सारी चीज़ें जो है यहाँ जो है चल रहा है, और पूजा पाठ तो हमारा शुरू हो ही गया है। सारे जो है जिलाधिकारी रिसीवर है, कॉरिडोर द्वारा जो है पूजा पाठ धार्मिक क्रियाओं को किया जा रहा है, दर्शन पूजन सब हो रहे हैं उस तहखाने में। और ये सिद्ध नहीं कर पाया है, चूँकि जो इनकी आपत्ति थी हाई कोर्ट में आपत्ति इन्होंने लगाया कि जो वहाँ वो अंजुमन जामिया का ही हिस्सा है, मस्जिद का ही हिस्सा है, जिसको ज़बरदस्ती जो है न्याय के विरुद्ध जो है बिना प्रमाणों के जो है जिला कोर्ट ने जो है पूजा पाठ और व्यास जी को जिलाधिकारी को रिसीवर बना दिया, इसलिए इसको रोका जाए। जबकि ये साबित नहीं कर पाए हैं कि उन्नीस सौ तिरानवे तक वो व्यास जी के कब्जे में नहीं था, स्वामित्व में नहीं था, पूजा पाठ नहीं होता था, ऐसा उन्होंने कोई प्रमाण, कोई दस्तावेज जो है माननीय हाई कोर्ट में नहीं दे पाए हैं। और हाई कोर्ट ने कहा कि अगर आपके पास कोई लिखित प्रमाण है, उस आदेश की कॉपी है जिस आदेश के तहत उन्नीस सौ तिरानवे में जो है तत्कालिक सरकार ने रोका था, शांति व्यवस्था, कानून व्यवस्था के नाम पे जो रोका था, अगर आपके पास कोई लिखित प्रमाण है तो दीजिए, जिसको ये प्रस्तुत नहीं कर पाया हाईकोर्ट में, यानी कि मौखिक रूप से राजनीतिक कारणों से वो कानून का, शांति व्यवस्था का हवाला देते हुए तत्कालिक सरकार ने रोक लगा दिया था बैरिकेटिंग करके, और पोजीशन से बाहर जो है व्यास जी को कर दिया गया था। इन सारी चीज़ों को देखते हुए माननीय हाईकोर्ट ने जिला कोर्ट के आदेश को बरकरार रखा है और फैसला हमारे पक्ष में दिया है, जो कि बड़े हर्ष का विषय है और करोड़ों करोड़ लोगों की आस्थाओं पर मुहर लगा दिया। और माननीय हाई कोर्ट ने कहा है कि नहीं, ये पूजा पाठ धार्मिक क्रियाएं उन्नीस सौ तिरानवे तक होती थी व्यास परिवार द्वारा, इसलिए ये जो आदेश है जिला 31 जनवरी का जो आदेश है जिला कोर्ट को, उसको बरकरार रखा जाएगा।
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएँ और देखते रहें Shreshth Bharat.